नमस्कार, INBCN NEWS के प्रदेश की खबरों में मैं ऐश्वर्या आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं आज की उत्तर प्रदेश की खबरों की ओर। दिनांक 30 दिसंबर को अपर पुलिस महानिदेशक मेरठ जोन मेरठ श्री राजीव सभरवाल द्वारा वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक बुलंदशहर श्री संतोष कुमार सिंह की उपस्थिति में अपर पुलिस अधीक्षक अपराध श्री शिवराम यादव, अपर पुलिस अधीक्षक नगर श्री अतुल कुमार श्रीवास्तव व अपर पुलिस अधीक्षक ग्रामीण श्री हरेंद्र कुमार एवं समस्त क्षेत्राधिकारियों के साथ पुलिस लाइन स्थित सम्मेलन कक्ष में अपराध नियंत्रण, महिला उत्पीड़न, अनुसूचित जाति जनजाति उत्पीड़न, अनावरण को शेष डकैती, लूट, हत्या के पंजीकृत अभियोगों के संबंध में गोष्ठी समीक्षा बैठक आयोजित की गई। अपराध गोष्ठी समीक्षा बैठक में उपस्थित सभी अधिकारियों को शासन एवं उच्चाधिकारियों के आदेशों निर्देशों से अवगत कराते हुए शत प्रतिशत अनुपालन कराने, लंबित विवेचनाओं, अपराधों पर प्रभावी अंकुश लगाने, जिला कारागार में निरुद्ध अपराधियों की मॉनिटरिंग करने व जनता की समस्याओं का शीघ्रतम निस्तारण करने, हिस्ट्री शीटरों व टॉप टेन अपराधियों पर सतर्क निगरानी रखने एवं वांछित वारंटियों की अधिक से अधिक गिरफ्तारी करने तथा जनपद में पुलिस की छवि व्यवहार कुशल बनाए रखने आदि महत्वपूर्ण बिंदुओं पर शत प्रतिशत कार्रवाई करने हेतु निर्देशित किया गया। साथ ही अपर पुलिस महानिदेशक मेरठ जोन मेरठ महोदय द्वारा उपस्थित सभी अधिकारियों को वर्तमान में अन्य राज्य जनपदों में किसानों द्वारा किए जा रहे धरना प्रदर्शन आंदोलन के दृष्टिगत अपने अपने क्षेत्रों में भ्रमणशील रहकर सतर्क दृष्टि बनाए रखते हुए शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने के भी दिशा निर्देश दिए। INBCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भूटानी की रिपोर्ट। महोबा जिले में कांग्रेस पार्टी के प्रदेश नेतृत्व के निर्देश पर निकाली जा रही गाय बचाओ किसान बचाओ यात्रा में सैकड़ों कार्यकर्ताओं पर पुलिस द्वारा रोकने के बाद भी न मानने पर पुलिस ने कांग्रेसियों पर जमकर लाठीचार्ज कर दिया, जिससे प्रदर्शन कर रहे कांग्रेसियों के भगदड़ मच गई। पुलिस ने आधा सैकड़ा से ज्यादा कांग्रेस कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया है। प्रदेश नेतृत्व के निर्देश पर पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रदीप जैन आदित्य के नेतृत्व में कबरई कस्बे से कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा किसान बचाओ गाय बचाओ यात्रा की शुरुआत की गई। कांग्रेस के प्रदर्शन को लेकर जिला प्रशासन द्वारा भारी पुलिस फोर्स को तैनात किया गया था, जिसका नेतृत्व एसडीएम सदर राजेश यादव व सीओ सिटी कालू सिंह द्वारा किया जा रहा था। कांग्रेस पार्टी द्वारा किए जा रहे प्रदर्शन की अनुमति न होने व कोविड 19 के दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने पर प्रशासन द्वारा कांग्रेसियों को समझाया गया, लेकिन न मानने पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दी, जिससे कांग्रेसियों में भगदड़ मच गई। पुलिस ने कांग्रेसियों को हिरासत में लेकर पुलिस लाइन में बनाई गई अस्थायी जेल ले जाया गया। प्रदर्शन में पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रदीप जैन आदित्य, प्रदेश उपाध्यक्ष योगेश दीक्षित, महासचिव राहुल राय, युथ प्रदेश अध्यक्ष कनिष्क पांडे जी, प्रभारी सचिव अखिलेश कुमार शुक्ल, तुलसीदास लोधी, सागर सिंह सहित राकेश सिंह को गिरफ्तार किया गया। INBCN NEWS के लिए महोबा से नितिन नामदेव की रिपोर्ट। लखीमपुर खीरी में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव बुधवार को लखीमपुर खीरी पहुंचे, जहां से वह अपने काफिले के साथ पूर्व विधायक निर्वेंद्र कुमार मिश्रा उर्फ मुन्ना की स्मृति को श्रद्धांजलि देने के लिए उनके पैतृक गांव तहसील पलिया के ग्राम तिरकौलिया पढ़ुआ पहुंचे, जहां वो पूर्व विधायक निर्वेंद्र कुमार मिश्रा उर्फ मुन्ना की शोक सभा में सम्मिलित हुए, जहां उनका पूर्व विधायक के पुत्र संजीव कुमार मिश्रा के साथ साथ पार्टी के पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं ने फूलमाला पहनाकर जोरदार स्वागत किया। जिसके बाद उन्होंने कार्यक्रम के दौरान सभा को संबोधित करते हुए अपनी सरकार होने के दौरान किए गए कार्यों के बारे में बताया। वहीं उन्होंने कार्यक्रम के दौरान पूर्व विधायक निर्वेंद्र कुमार मिश्रा उर्फ मुन्ना की हत्या के मामले में पूर्व विधायक के परिजनों को आश्वासन दिया कि वह विधायक जी को न्याय दिलवाने में पूरा सहयोग करेंगे। वहीं उन्होंने पूर्व विधायक के बेटे संजीव कुमार मिश्रा को पार्टी से प्रत्याशी भी घोषित किया। जिसके बाद उन्होंने पत्रकारों से प्रेस वार्ता के दौरान मौजूदा बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि यह सरकार पूरी तरह से निष्क्रिय सरकार है, वह विशेष वर्गों को बांटने का काम करती है। इस सरकार ने जितने भी फैसले लिए हैं या फिर कानून बनाए हैं, यह देश हित में नहीं है। उन्होंने किसानों को ऐसे दौराहे पर लाकर खड़ा कर दिया है जहां किसान को केवल परेशानियों से जूझना ही पड़ रहा है। वहीं इस सरकार की वजह से ही किसानों को अपना अनाज औने पौने दामों में बेचना पड़ रहा है। वहीं उनके द्वारा लगाया गया काला कानून पूरी तरह से गलत कानून है, जो किसानों का भला नहीं कर सकता। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रगतिशील समाजवादी पार्टी दिल्ली में चल रहे किसानों के आंदोलन में पूरी तरह से साथ है। वहीं उन्होंने बताया कि इस सरकार में केवल महंगाई और बेरोजगारी ही बढ़ी, देखा जाए तो भाजपा ने हर वर्ग का नुकसान किया है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि कोविड 19 के चलते लगाए गए लॉकडाउन में लोग corona से कम बीमारी से ज्यादा मरे हैं। लॉकडाउन के दौरान बसें व ट्रेनें बंद कर दी गई। कितने मजदूर अपने परिवार के साथ पैदल निकले, जिसके चलते कितनी घटनाएं हुई है, कितनी दुर्दशा हुई है मजदूरों की। इस सरकार ने पूरे देश को बर्बाद कर दिया है। साथ ही उन्होंने कहा कि हमारी सरकार आने पर हम किसानों की आय दोगुना करेंगे। वहीं चुनाव के दौरान हम छोटे-छोटे दलों के साथ आएंगे। INBCN NEWS के लिए लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट। बुधवार को पूर्व सांसद तेज प्रताप यादव ने गोधना देहात के प्रधान धर्मपाल सिंह शाक्य के छोटे भाई उनके आकस्मिक निधन पर जोगराजपुर में उनके आवास पर आकर शोक संवेदना प्रकट कर परिजनों को सांत्वना दी। घिरौर में होम्योपैथिक वैद्य डॉक्टर भद्रगुप्त अग्रवाल के निधन पर उनके आवास पर जाकर शोक व्यक्त किया तथा पूर्व सांसद ने पूर्व चेयरमैन अफाफ नियाजी का स्वास्थ्य ठीक न होने की जानकारी मिलने पर उनके आवास पर मिलकर उनका हालचाल जाना।
इस मौके पर पूर्व चेयरमैन अनिल गुप्ता, शिव कुमार गुप्ता, पप्पू यादव, रामवरन यादव, विदेश यादव, आशुतोष गुप्ता, रंजीत यादव, अलीदराज नियाजी आदि मौजूद रहे। INBCN News के लिए मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट। मथुरा बरेली मार्ग पर हुई जोरदार भीषण भिड़ंत, दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, सत्रह लोग घायल हुए। गंगा जी स्नान कर वापस लौट रहे थे सभी श्रद्धालु। मौके पर पहुंची सोरो पुलिस ने सभी को कराया सीएचसी में भर्ती। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। सूचना पर पहुंचे जिलाधिकारी ने अस्पताल में जाकर घायलों का हालचाल पूछा। परिजनों को सूचना मिलते ही चिक पुकार मच गई। सोरो कोतवाली क्षेत्र के मानपुर नगरिया के पास की घटना है। INBCN News के लिए कासगंज से फहीम अख्तर की रिपोर्ट। INBCN News के प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए INBCN News. नमस्कार।